सुशांत सिंह राजपूत केस में दोस्तों आप सबने भी देखा किस प्रकार से मामले की गुत्थी सुलझने की बजाय उलझती चली गई। लेकिन वहीं एक रोचक मामला ये भी सामने आया था कि रोजाना नए नए बयान सामने आए तो कोई खुद को सुशांत का वकील तो कोई अकाउंटेंट बताता नजर आया था। सुशांत के पिता को डर है कि ऐसे लोगों के बयानों से केस की जांच पर कोई असर ना पड़े। इसी की वजह से दोस्तों उन्होंने एक बड़ा कदम उठाया था और सुशांत के पिता ने एक आखिरी बयान जारी किया था। सुशांत सिंह राजपूत के पिता kk Singh ने बयान जारी कर कहा कि मैं सुशांत का कानूनी वारिस हूँ, यानी कि लीगल हेयर। ऐसे में सुशांत ने अपने जीवन काल में जिन भी वकीलों, अकाउंटेंट या किसी अन्य प्रोफेशनल्स के साथ काम किया, लेकिन अब बात यह साफ है कि उनके जाने के बाद उनके साथ जो रिश्ता था वो भी ख़त्म हो गया है। मैं उनका कानूनी वारिस हूँ। ऐसे में अब किसी भी वकील, अकाउंटेंट या अन्य प्रोफेशनल को बिना मेरी अनुमति के सुशांत का प्रतिनिधित्व करने या उसे लेकर बयान देने का अधिकार नहीं है। स्टेटमेंट में आगे कहा गया कि हाल के दिनों में ऐसा लग रहा है देखकर कि कुछ वकीलों ने खुद को सुशांत का वकील बताते हुए सुशांत और उनके बीच हुई बातचीत को लेकर मीडिया में बयान दिया, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। लेकिन स्टेटमेंट में सुशांत के पिता ने कहा कि मैंने किसी को भी सुशांत के बारे में बयान देने से या उनसे जुड़ी बातों को साझा करने की अनुमति नहीं दी। अगर कोई ऐसा करता है तो ये इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 की धारा 126 का उल्लंघन होगा। उन्होंने ये भी कहा कि केवल मैं और मेरी बेटियां सुशांत का परिवार हैं। हमने वरुण सिंह को अपना वकील नियुक्त किया। विकास सिंह को उन्होंने कहा कि विकास सिंह सुशांत की फैमिली केस लड़ रहे हैं। इसके अलावा अगर हम सुशांत का वकील या फैमिली मेम्बर बताता है तो ऐसा करना उसके लिए गैरकानूनी होगा। Next9Life की रिपोर्ट।